साजिश में सबसे पहले बात उस तानातानी की जो दुनिया का भुगोल बदल सकती है परमाणु युद्ध का इतिहास बदल सकती है खबर ये है कि अमारिका की परमाणु मिसाइल रूस की धर्टी के कापी करीब तब पहुंच चुकी है और वही रूस के विदेश मंत्राले की प्रवक्ता मारिया जकारोवा का ये कहना है कि रूस खुद को बचाने के लिए रूस परमाणु युद्ध छेड़ सकता है अमारिका और रूस के बीच ये तना बहुत बड़े खत्रे की तरफ इशारा कर रहा है बारा घंटे 24 घंटे 48 घंटे या फिर 72 घंटे के अंदर क्या बहुत बड़ा युद्ध होने वाला है क्या दुनिया में दूसरी बार परमाणू युद्ध होने वाला है अमेरिका की परमाणू मिसाइल रूस की धरती से महस 3,000 किलो मीजर दूरी तक पहुच गई है अमेरिका की परमाणू मिसाइल रूस के इतने खरीब होने का क्या मतलब है अमेरिका की पंडोबी युएसस मिशिगन बरसो बाद रक्षन कोरिया पहुच गई है इसके यहाँ पहुचने का वीडियो क्रेमलिन में फ्रेम दर फ्रेम देखा जा रहा है पुतिन के इनर सरकल में इस वीडियो को फरवर्ड करके देखा जा रहा है रिवाइंड करके देखा जा रहा है साथ हिसाथ अक्षन कोरिया के आसमान में अमेरिका के फाइटर जेट गरज रहे हैं धरती पर बारूद बरसा रहे हैं इस फोर्ड के गुंज रूस तक सुनाई दे रही है सवाल है क्या बाइडन के निकुलियर फुटबॉल में खतरे का अलार्म बचने वाला है क्या बिचेन में सुनक लास्ट रिजोर्ट लेटर खूलने वाले हैं आपकी जानकारी के लिए बता दे अगर अमेरिका के पिसिडेंट के निकुलियर फुटबॉल भजने लगे या फिर बिचेन के पर धर्धर मंत्री को लास्ट लेटर खूलने का नौबत आ जाए तो यह परमाडू हमले का डारेक्ट सिगनर होता है इन दोनों में से अगर एक भी हकीकत बन जाए तो परमाडू बम का बटन डब जाएगा दुनिया में रेडियेशन वार छीट जाएगी अमेरिका की निकलियर मिसाइल दुश्मन देश को परमाडू बम से खाग में मिलाने के लिए निकल जाएगी नौथ अट्लांटिक महासागर में मौझूद बिजन की मिसाइल से ट्राइडेंट परमाडू बिसाइल निकलेगी दुश्मन में परमाडू तवाही लाएगी बार सवाल है क्या ऐसा होने वाला है रुस्के राश्टपती वाला विदिर पुटीने बहुत बड़ा इशार किया है अपने इस बयान में जो कुछ पुटीने नहीं बताया उते रुस्के विदेश मंद्राले की प्रवक्ता मारिया जखारोड ने पूरा कर तया मारिया जखारोड का कहना है की भुट को बचाने के लिए रुस परमाडू युदेश सकता है भिगेट परüst्फेटियो में परमाडू हते़ो का का कहना है रोस के समाचार एजिसी तास के मताविक रोस की परमाडू नीटी रक्षात मक है लेकिन मुश्किल वक्त में रोस पहले भी परमाडू हमला बोल सकता है रोस को अंदेशा तो इस बात का भी है कि उक्रेण को परमाडू हधियार भी मिलता है पुदिन के बेहत कारीबियों में शुमार और रूस के राश्मति प्रधानमंत्री रह चुके दिमित्री मेद्वेदेव ने दो टू कहा है कि अगर पश्रिम के देशों ने यूक्रेन को परमालू हत्यार दिये तो रूस बीना सोचे सबसे पहले परमालू हमला करेगा तब प वियत्नाम वो देश है जहां अमेरिका को हार का सामना करना पड़ा था पीड दिखा कर भागना पड़ा था ऐसे में मुम्किन है कि मेद्वेदेव ने पश्रिमी देशों को धंकाने के लिए को नेतिक लिहाद से एहम वियत्नाम को जान बुचकर चुना हो मेद्वेदेव ने पश्रिमी देशों खास कर अमेरिका को सीधे और सखत लहजे में कहा कि वो इस मुगालते में ना रहे कि पुतिन ने उकलियर ट्रिगर नहीं दबाएंगे मतलब सीधा है कि परमाडू वार हिट के साथ रूस की मिसाइल कभी भी यूक्रेण पर गिर सकती है मेद्वेदेव रूस के कोई आम शक्स नहीं है वो पुतिन के अलावा रूस की कलौती जिन्दा शक्सियत है जिनकी उगली रूस के परमाडू बटन पे रह चुकी है पुतिन को करीबी से जानने वाले और रूस के एक पुर्व केजीवी जासूस ने बहुत बड़ी चेताउनी दी है पुर्व केजीवी जासूस की चेताउनी के मताबिक अमेरिका का वाइट हाूस लंदन का डाउनिंग स्टेट केव का प्रेसिडेंट हाूस ये तीनों पाव सेंटर पुतिन का टार्गेट पर हैं दावे के मताबिक अहां पुतिन की सेना परमाणू बंब गिरा सकती है रूस के एक पुर्व केजीवी जासूस जैक बारस्की ने कंभीर चेताउनी दी है जैक बारसी का दावा है के पुतिन ने दुनिया को परमाणू युद्ध के मुहाने पर खड़ा कर दिया है परमाणू युद्ध के आश्रंकाओं के बीच दुनिया खतरनाक समय का सामना कर रही है और खतरा पहले से कहीं अधिक और बड़ा हो सकता है जैक बारस्की उसी के जासूस रह चुके हैं जिसके पुतिन भी जासूस थे बारस्की अभी अमेरिका में रहते हैं अमेरिका में ही वो केजीबी के स्लिपर एजेंट रह चुके ही वो रूस के लिए अमेरिका में जासूसी का काम करते थी जैक बारस्की साल 1978 से 1988 तक सक्रिये थी जैक बारस्की का दावा है कि वो पुतिन का माइंड पढ़ना चानते हैं ऐसे में पुतिन के परमाडू हमले को लेकर जैक बास्की की चेतावनी बहुत बड़े खत्रे का अलार्म बजा रही है आगे पढ़ें उसके पहले जैक बास्की के धावे को बल देने वाले और परमाडू युद्ध को लेकर रूस से मिले कुछ सिगनल को जान लीचे पुतिने अपना सबसे बड़ा नुकिलियर बॉमर टी यू वन सिक्स्टी को बेरेंट सागर के उपर उड़ाया है पुरूस ने अपने इस नुकिलियर बॉमर को नौरवेजियन सागर के उपर भी उड़ाया है खबर ये है कि नौटिक देश टेनमार्क ने अपने परमाडू बंकर का दर्वाजा आम लोगों के लिए खोल दिया है परमाडू बंकर का काम लोगों को परमाडू हमले से बचाना होता है विदेश्री मेडिया के मताविक पुतिन ने तीन परमाणू एक के निकाल लिए हैं पहला एका रक्षामंती स्तरगेई शोगों कह चुके हैं कि रूस अपनी परमाणू मिसाइल की पावर को बढ़ाता रहेगा दूसरा एका है रूस सुरक्षा परिश्रत के डिप्टी चिह दिवित्र मेडवेदेव मेडवेदेव ने कह दिया है कि हम विश्र युद्ध के कागार पर पहुंच चुके हैं और पुतिन का तीसरा एका है वलामीदिर येर माको रूस में परमाडू अपरसारवी भाग के टीजी वलावीदिर यर माको ने कह दिया है कि रूस और अमेरिका के बीच परमाडू युद्ध किसी भी वक्त हो सकता है पुतिन की ये तीनो एक के एटम बंग की बात कर रहे हैं पुतिन की ये तीनो एक के परमाडू युद्ध की वार्णिंग दे रहे हैं और तो और रूस ने परमाडू युद्ध का ट्रेलर भी दुनिया को दिखा दिया है पुतिन के परमाडू हमले वाले आर्डर के बाद वह जो एक वह तावर इस है पुतिन की युद्ध के निए कुलिया फूस का कमांडर ग्रीन सिगनल देगा फायरिंग ऑफिसर बटन दबाएगा आग लगेगी धूमा उठेगा पलक छपकते ही आसमान चलने लगेगा तगन भेदी शोर गुंच उठेगा आग और धूई को चीर कर तुफानी रफ्तार से रूस की परमाडू मिसाईल चल पड़ेगी यह वो लम्हें होंगे जब पूरी दुनिया खौप से बढ़ जाएगी पुतिन के एक इशारे पर गरस्ती हुई मिसाईले आसमान को भेदती हुई अपने टार्डिट की तरफ बढ़ चलेंगी आपके जानकारी के लिए बता दें यह रूस के परमाडू युद्ध के अब धास का वीडियो है ऐसा कर पुतिन अपनी नियुक्रियर हथियारों से दुनिया को डराना चाहते थी अमेरिका के राष्ट्पती बाइडर को सीधा संदेश देकर पुतिन साफ कर चुके ही कि रूस को किसी भी किमत पर चुकाया या ढराया नहीं जा सकता पुतिन के इस बयान से ये बाग शिशे की तरह साफ हो चुकी है कि उक्रेनी उत्र में कुषी भी वक्त परमालों बंब का इस्तेमाल हो सकता है पुतिन के इस धंकी को पुरी दुनिया बार बार सुनती है पुतिन अपने बाचन में परमालों पर रिक्षण की बात बहुल चखे है पुतिन बहुल चुके है अगर अमेरिका नुochond terminals अपंधिया टेस्ट करेगा तो 연 verstुझ हऊ इस करेगा उक्रेनी योदिस देब इस तेल जी है नैटों को च'तानी देगे है तो परमाड यूद का कई मर्थबा जिकर कर पुरी दुर्या को डरा चुके हैं मिनिस्टर्स अबरोन रसी एरुसातम जो अबेस्पेचित गतोंनस्ट क कि इस्पतानि रसी इडरन वारुश पर्वमे मैं रसुमेटेट इडर देल न इस्पतानि तो एम पर इडर पर जो एडर प्रवीड़ को ऑपासन इल्जिए है इसे जानने से पहले पुतिन की परमाड बंप के परिक्शन वाले सबसे बड़ी और नहीं के मैंने समझना जरूरी है रूस के मताबिक अब रूस वो करेगा जो पिछले 33 साल में नहीं किया रूस नए परमाडु बंका पर उक्षर कर सकता है उतिन की ये धंकी तब और खतरनाक हो जाती है जब ये ख़बर सामने आती है रूस में सबसे बड़े नूकलियर टेस्टिंग साइट को एक्टिव कर दिया क्या है और रूस रिसर्च इंस्टिटीट आफ एक्स्प्रेमेंटल फिजिक्स व्याचे सलाव सोलो भी वो ने दावा किया है कि अगर जुरत पड़ी तो नुवाया जमलेया में किसी भी वक्त रूस परमारू परिक्षन कर सकता है पाचे सलाव का ये दावा पुतिन के ही परमारू धंकी से सो फिस्दी मेल खाता है नौाया जमलेया परमारू परिक्षनास थल रूस की सबसे बड़ी नूक्रियो टेस्टिंग साइट में शामिल है नौाया जमलेया रूस के उत्तर और यूरोप के पूरब उत्तर में आर्क्टिक्स महासागर में एक द्वीब समू है नौाया जमलेया मौसकों से खरिम 2000 किलो मेजर दूर है साल 1954 में पहली बार नौाया जमलेया परमारू परिक्षनास थल को तैयार किया गया था 1990 तक रूस नहीं यहां 132 मर्तबा परमारू परिक्षनक कर चुका था साल 1961 में यहीं रूस ने आज तक का सबसे शक्तिशाली परमारू बम जार बम का विस्फोट किया था अमेरिका के साइंटिस्ट मान रहे हैं कि अगर रूस परमारू युद्ध की तरफ आगे बढ़ता है तो उसे तीन स्टेप में अंजाम दे सकता है और पहला स्टेप परमारू परिक्षण का होगा सवाल है क्या परमारू हमले का पहला राउंड शुरू होने वाला है उद्धिन की न्युक्लियर वा टास्क लिस्ट में पहले नंबर पर नया परमारू परिक्षण है दावे के मताबिक परमाडू पर एक्षड की तैयारी सौ फिस्दी पूरी है टास्क लिस्ट में दूसरे नंबर पर टैक्टिकल न्यूकलियर बम्ट से अटैक है जिसके लिए रूस की न्यूकलियर फॉस 24 घंटे तैयार रहती है टास्क लिस्ट में तीसरे नमबर पर बड़ा परमाणू हमला है जिस पर सिर्फ और सिर्फ पुतिन ही आखरी फैसला लेंगे परमाणू युद्ध को लेकर पुतिन क्या सोचते हैं ये उनकी धंकियों से साफ हो जाता है पुतिन ने साफ साफ शर्फदों में नैटो देश को चिता चुके हैं युकरेन को जितनी लंबी दूरी की मिसाले मिलेंगी रूस खत्रे को अपनी सीमा से उतना ही दूर करतेगा पुतिन के मताबिक रूस और युकरेन का मामला लोकल था लेकिन अमेरिका और रूस के वश्चमी देशों ने उसे दुनिया का मसला बना दिया एक छोटे से युद्ध को परमाण युद्ध के मुहाने पर पहुँचा दिया है यही वज़ा है कि बेलारूस में रूस के परमाण हथ्यारों की कोंचने का पुटिन का ऐलान और रूस के विदेश मंध्राले की प्रवक्ता मारिया जखरवा का परमाण हथ्यारों के इस्तिमाल को लेकर दी गई चेतावनी बहुत खतरनाग को जाती है विद्ध कर दो